नमस्कार, मौसम चेलावास चैनल पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। यहाँ पर आपको जानकारी देंगे कि अब किस प्रकार रहेगा मौसम। जैसे कि संभावनाएँ थी कि हिमालयी राज्यों में अच्छी खासी बर्फबारी देखने को मिलेगी, ठीक वैसे ही बर्फबारी हिमालयी राज्यों में देखने को मिली और एक ठीक ठाक डब्ल्यू डी हिमालयी राज्यों के लिए अब आया था और ये अब आगे लगभग निकल चुका है। अब जो है उत्तर पश्चिमी शुष्क हवाओं का दायरा संपूर्ण उत्तर पश्चिमी भारत पर दिखाई देगा। कई जगहों पर घने कोहरे की स्थिति देखने को मिलने की संभावनाएँ आगे भी बनी रहेगी। कल भी और आज भी कई जगहों पर कोहरे की स्थिति रही। पश्चिमी राजस्थान के क्षेत्रों से लगाकर भी कई जगहों पर कोहरे की स्थिति, जैसलमेर, बीकानेर से लगाकर गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू और कुछ जयपुर, सीकर के इलाके हैं। वहीं यहाँ पर देखिए एंटी साइक्लोन का प्रभाव जो है प्रभावी हो रहा है। वायु दबाव की स्थिति अचानक जो है डब्ल्यू के आगे निकलते ही बढ़ने लगी है और उच्च दबाव की स्थिति अरब सागर के पश्चिम, उत्तर पश्चिम के आसपास और दक्षिण अरब सागर पर एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। वहीं यहाँ पर देखें तो बांग्लादेश के दक्षिण पूर्व के आसपास यहाँ पर भी एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र है, जबकि बाकी कोई किसी भी प्रकार की बड़ी मौसमी प्रणाली नहीं है। लेकिन जो नवंबर का अंतिम सप्ताह है उस दौरान बंगाल की खाड़ी में डिप्रेशन या डीप डिप्रेशन के बाद साइक्लोनिक स्टॉर्म बनने की संभावनाएँ हैं। और अब डब्ल्यूडी के आगे निकलते ही उत्तर पश्चिमी शुष्क ठंडी हवाएँ भारत के जो मैदानी इलाके हैं, उत्तर पश्चिमी भारत के वहाँ राजस्थान के इलाके हैं, यहाँ पर जो है अपनी स्थिति आज भी दर्ज करवा रही है। तो आज भी कई जगहों पर तापमान में गिरावट हुई है। यहाँ पर मारवाड़ जंक्शन के क्षेत्र में भी कल जहाँ साढ़े ग्यारह डिग्री न्यूनतम तापमान था, आज साढ़े दस डिग्री न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया। तो वहीं अधिकतम तापमान में भी एक डिग्री की गिरावट के साथ चौंतीस डिग्री के आसपास रहा, जबकि उत्तर राजस्थान के क्षेत्रों में कई जगहों पर तापमान 28 से 30 डिग्री के आसपास, जबकि न्यूनतम तापमान यहाँ पर सात आठ डिग्री के आसपास। और आने वाले दो तीन दिनों के दौरान उत्तरी राजस्थान के क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान लगभग चार से पाँच डिग्री तक जाने की या दर्ज होने की संभावना है, जबकि पाली के अरावली रेंज के क्षेत्रों तक भी देखें तो तापमान में गिरावट के साथ लगभग आठ डिग्री तक तापमान के पहुंच जाने की संभावनाएं बन रही हैं, यानी सात आठ डिग्री तक तापमान कई जगहों पर दर्ज होने की संभावनाएं बन रही हैं। फिलहाल वर्तमान मौसमी प्रणाली अभी देखें तो आने वाले दिनों में किसी भी बड़े डब्ल्यूडी की संभावनाएं नहीं है या राजस्थान में वर्षा की संभावनाएं नहीं है, न ही मध्य भारत में कहीं पर भी फिलहाल बारिश की कोई विशेष संभावनाएं आने वाले दो सप्ताह के दौरान दिखाई नहीं दे रही हैं। हालांकि बंगाल की खाड़ी में जरूर प्रभावी मौसमी प्रणाली के तहत उत्तर पश्चिम भारत पर जो मौजूद नमी रहेगी उसमें भी आने वाले दिनों में कमी होने की संभावनाएं रहेगी और एंटी साइक्लोन का प्रभाव भी रहेगा, जबकि उस सिस्टम के बन जाने के बाद कुछ नम हवाओं का दायरा बढ़ सकता है, जो कि दिसंबर के शुरुआत में ज़रूर कुछ हलचल जरूर करेगा उत्तर पश्चिम भारत के क्षेत्रों में, जिसमें राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश से लगाकर उत्तर पश्चिमी हिमालयी राज्यों के करीब वाले मैदानी इलाकों में मौसमी बदलाव की संभावना है। अधिकतम तापमान पिछले 24 घंटों के दौरान चेलावास मारवाड़ जंक्शन बेल्ट में जो अधिकतम तापमान रहा वह चौंतीस दशमलव दो चार डिग्री सेल्सियस रहा। वहीं न्यूनतम तापमान आज का कल के मुकाबले एक डिग्री की गिरावट के साथ दस दशमलव सात सात डिग्री सेल्सियस रहा और जो अधिकतम आर्द्रता है वह तिरानवे प्रतिशत के ऊपर रही, जबकि न्यूनतम आर्द्रता चौंतीस प्रतिशत के आसपास रही। और वहीं यहाँ पर देखें तो वायु दबाव बढ़कर इस सीजन के उच्चतम स्तर पर एक हज़ार अठारह मिलीबार के आसपास बना हुआ है और आने वाले दिनों में ये और बढ़ने की संभावना रहेगी। जैसे जैसे सर्दी का समय आएगा, जैसे जैसे जो वायुदाब पेटियाँ है ये और दक्षिण में सरकेगी, यानी ये राजस्थान मध्य भारत तक सरक जाएगी, तो और भी वायु दबाव में बढ़ोतरी की संभावना है। हवाएं अधिकतम उत्तर पूर्वी दिशा से तीन दशमलव छः चार किलोमीटर रही, यानी साढ़े तीन किलोमीटर के आसपास रही और मौसम लगभग संपूर्ण राजस्थान में शुष्क बना रहा। हालांकि पंजाब और उससे सटे हुए कुछ इलाकों में, पाकिस्तान के इलाकों में कहीं-कहीं वर्षा की गतिविधियां डब्ल्यूडी के दौरान मेघ गर्जन के साथ देखने को मिली। आने वाले दिनों में संपूर्ण राजस्थान में मौसम के शुष्क बने रहने की संभावना है। यानी अगर उत्तर राजस्थान से भी बात करें तो यहाँ पर गंगानगर, हनुमानगढ़, अनूपगढ़, चूरू, बीकानेर के इलाके हैं, मौसम शुष्क रहेगा। इधर झुंझुनू, सीकर, अजमेर, टोंक, कुचामन, डेगाना बेल्ट से लगाकर नागौर होते हुए दूदू और टोंक से लगाकर यहाँ पर देखें तो भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, दौसा और आसपास के क्षेत्र हैं, नीम का थाना से लगाकर ये संपूर्ण उत्तर पूर्वी राजस्थान भी शुष्क बना रहेगा। हालांकि यहाँ पर घने कोहरे की स्थितियाँ बार बार अलग अलग क्षेत्रों में होने की संभावना है। बीकानेर, सीकर, जयपुर, भरतपुर संभाग की ओर तो कुछ जोधपुर संभाग के भी उत्तर उत्तर पश्चिमी इलाकों में मौसम के इस प्रकार के पैटर्न के साथ कहीं कहीं कोहरे की स्थिति घने रूप में बनने की संभावना है। अरावली रेंज के क्षेत्रों में भी पाली के, अजमेर के मिले जुले भागों में इक्का दुक्का स्थानों पर कहीं कहीं हल्के कोहरे वाली स्थिति उभर सकती है। कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, इन सभी क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहेगा। किसान भाई फसल बिजाई का कार्य कर सकते हैं। तापमान बिल्कुल उचित अनुकूल बना हुआ है। गेहूं की या जौ की बिजाई हो या फिर इस समय जो चने की आखिरी अवस्था की बिजाई है। साथ ही सरसों की बिजाई का कार्य जो है पहले ही पूर्ण हो चुका है, तो अब किसान भाई अगर सरसों की बिजाई का कार्य करते हैं तो वह जो है फिलहाल देखे तो मौसम के हिसाब से भी और समय के हिसाब से भी उचित नहीं है, इसलिए सरसों की बिजाई इस समय अब नहीं करनी चाहिए। वहीं इसबगोल और जो जीरे की बिजाई है वह किसान भाई अब भी यहाँ पर जो है अगले पंद्रह दिनों तक कर सकते हैं। जीरे की आखिरी बिजाई आप दस दिसंबर तक भी कर सकते हैं। वहीं जो उचित समय है वह तीस नवंबर तक का है जीरे की बिजाई के लिए। और वहीं यहाँ पर जोधपुर पाली संभाग के इलाकों में भी मौसम शुष्क साफ बना रहेगा। किसान भाई फसल बिजाई का कार्य यहाँ पर भी जारी रखे, तापमान उचित है तो कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं है। तो यानी कुल मिलाकर देखें तो मौसम शुष्क बना रहेगा और कहीं पर भी बारिश की संभावना या फिर मावठ की संभावना फिलहाल नहीं है। हालांकि दिसंबर की शुरुआत में जाकर कुछ जगहों पर राजस्थान के इलाकों में मावठ के अनुकूल स्थिति बनती हुई वर्तमान मौसमी विश्लेषण, डेटा विश्लेषण के हिसाब से दिखाई दे रही है, लेकिन कोई बड़े पैटर्न पर नहीं है। लेकिन इस साल जो है पिछले साल की तरह ही शीत दिवस की स्थितियां उत्तर राजस्थान के कई भागों में जो है काफ़ी समय तक बने रहने जाने की संभावनाएं बन रही है। तो फिलहाल अभी की जानकारी के लिए इतना ही, आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे चैनल पर। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।